एक्सेल के इस सेशन में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ऑप्शन के बारे में बात करेंगे, जिस ऑप्शन का नाम है सब टोटल। अब सब टोटल क्या होता है पहले ये समझ लेते हैं, जिससे इसको अप्लाई करने से पहले मैं आपको समझा देना चाहता हूं कि ये ये होता क्या है। सब टोटल का मतलब होता है कि आप फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पर मेरे पास आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स हैं, या मान लीजिए ये मेरे पास डेज हैं, मंडे है, ट्यूसडे है, वेडनेसडे है। मैं सिर्फ मंडे का पर्टिकुलर टोटल देखना चाहता हूँ, मतलब मैं मंडे का देखना चाहता हूँ कि मंडे को मेरे यूनिट सेल्स कितने हुए हैं टोटल पूरे मंथ में, और मंडे को कितने नंबर ऑफ कस्टमर्स मेरे पास आए हैं। तो ये मैं देख सकता हूँ, सेपरेट सेपरेट डे के लिए मैं देखना चाहता हूँ। तो एक तरीका तो ये हो सकता है कि मैं पहले इसको सॉर्ट करूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको सबसे पहले सॉर्ट करता हूँ कस्टम सॉर्ट में जा करके, और ये मैंने कस्टम सॉर्ट कर दिया इसको मंडे ट्यूसडे के हिसाब से। और कस्टम सॉर्ट करने के बाद जो दूसरा काम मैं कर सकता हूँ वो यहाँ मैं एक रो इंसर्ट कर सकता हूँ। इंसर्ट करने के बाद मैं यहाँ पे टोटल लिख सकता हूँ, और टोटल लिखने के बाद मैं इनका सम ले सकता हूँ। और ये मैंने इसका सम ले लिया C two to C five, और ये मैंने यहाँ से ऑटो फिल कर दिया, तो इधर का भी सम आ गया। तो ये एक तरीका है, लेकिन ऑब्वियसली ये तरीका सही तरीका नहीं है, क्योंकि इसमें मुझे बहुत मेहनत लगेगी। मुझे सारे में जा जाके ट्यूसडे का, फिर वेडनेसडे का, थर्सडे का, फ्राइडे का, इस तरह से निकालना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली मैं ये ऑप्शन यूज़ नहीं करूंगा, और यहीं पर मैं सब टोटल आपको करके दिखाना चाहता हूं। तो let me just control Z, control Z, control Z, control Z. फिर से पुराने फाइल पर हम आ चुके हैं। अब हम यहाँ पर सब टोटल का इस्तेमाल करेंगे। तो कैसे कर सकते हैं? सब टोटल करने से पहले एक चीज हमेशा याद रखिएगा, सबसे पहले हमें सॉर्टिंग करनी है। तो सॉर्टिंग कैसे करते हैं हम सबको पता है। तो कस्टम सॉर्ट यहाँ पे करना पड़ेगा, क्योंकि मंडे ट्यूसडे में डाटा है। तो अगेन सॉर्ट में जाएंगे और यहाँ पर हम कस्टम सॉर्टिंग कर देंगे। तो कस्टम सॉर्टिंग में मैंने मंडे ट्यूसडे डालकर इसको ओके कर दिया। अब ये सॉर्टिंग हो चुकी है, हमें कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे डाटा वाले ऑप्शन में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आउटलाइन का ऑप्शन आ रहा है। आउटलाइन के जब एरो पे क्लिक करेंगे तो आप ये देखिए सब टोटल का ऑप्शन आ रहा है। तो सब टोटल पे क्लिक करें। सब टोटल पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ये कुछ ऑप्शंस आ गए। इन ऑप्शंस के बारे में बात करते हैं कि ये ऑप्शंस क्या है। सबसे पहले वो पूछ रहा है कि आप किस पे करना चाहते हैं, तो ऑब्वियसली मैं डेज पे करना चाहता हूँ। क्या करना चाहते हैं, आपके पास ऑप्शंस हैं, आप सम करना चाहते हैं, काउंट करना चाहते हैं, average, maximum, product, minus, plus, minus, सारे मैथमेटिकल फंक्शंस आप इस पे कर सकते हैं। तो मैं सम चाहता हूँ, किस चीज का चाहता हूँ, तो मैं जिन जिन चीजों का चाहता हूँ मैं उसको यहाँ से टिक कर सकता हूँ। तो मैंने यूनिट सेल्स का मैं चाहता हूँ कि यूनिट सेल मुझे पता लगे कि मंडे की यूनिट सेल्स क्या है और नंबर ऑफ कस्टमर्स भी पता चले। तो जब आपने ये दोनों पे टिक कर दिया और जब आप ओके करेंगे, अब आप देख सकते हैं ये मेरे पास ऑटोमेटिकली सारा डाटा जनरेट हो गया है। मंडे का टोटल भी आ रहा है कि मंडे को मेरे टोटल यूनिट सेल जो है वो 52 हुए हैं और मेरा जो टोटल नंबर ऑफ कस्टमर है 143 आया है। तो देखते हैं किस दिन सबसे ज़्यादा कस्टमर हमारे पास आए हैं। तो आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा कस्टमर जो है हमारे पास वो थर्सडे को आए हैं, दैट इज 193।
प्लस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ग्रैंड टोटल भी आ गया है कि आपका जो ग्रैंड टोटल है पूरे वीक का, ओवरऑल आपके पास कितने कस्टमर आए हैं और आपके टोटल कितना यूनिट सेल हुए हैं वो भी यहाँ पर आपको पता चल जाता है। तो सब टोटल आपको इस तरह से हेल्प करता है और आपके बहुत सारी मेहनत को सेव करता है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगले सेशन में फिर मुलाकात होगी।